हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं राजन गुप्ता। आप देख रहे हैं technical channel R K Gupta tech में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, CSC की तरफ से एक दिशा निर्देश, एक नोटिस आई है सभी वीएलई भाइयों के लिए। अगर आप CSC से ई श्रम कार्ड बनाते समय वह गलती करते हैं तो आपकी CSC आईडी बंद करने के साथ साथ आपको जेल भी जाना पड़ सकता है और आपके साथ उचित से उचित कार्रवाई भी की जा सकती है। तो आपको वह कौन सी गलतियां नहीं करनी है, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। कौन सी ऐसी नोटिस है जो CSC ने cscvle को दी है। तो आप सभी को ध्यानपूर्वक इस सब चीज़ों को देख लेना है। तो इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा और आप अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अंत में जाके वीडियो को लाइक कर देना और एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है दिनेश त्यागी सर के हम ट्विटर अकाउंट पे आए हैं, जहाँ पर CSC उत्तर प्रदेश के द्वारा जो है इसको ट्वीट किया गया है, जहाँ पे बताया गया है कि अगर आप अपने CSC आईडी से ई श्रम कार्ड बनाते हैं किसानों का, और अगर आप ई श्रम कार्ड बनाते समय उनसे एक भी रुपया लेते हैं तो आपके साथ जो है विधिक कार्रवाई की जाएगी। आपकी CSC आईडी भी बंद कर दी जा सकती है, साथ में आपको जो है काफ़ी कड़ी से कड़ी सज़ा दी जा सकती है। क्योंकि यहाँ पे साफ साफ बताया गया है CSC उत्तर प्रदेश के माध्यम से कि ई श्रम कार्ड पंजीकरण पूर्णतया निःशुल्क है। किसी भी असंगठित क्षेत्र के मजदूर से कोई भी पंजीकरण शुल्क नहीं लेना है। जैसा कि मैं आपको बता दूं, आजकल की डेट में अगर देखा जाए तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि असंगठित क्षेत्र के मजदूरों का जो है रजिस्ट्रेशन तो कर रहे हैं, उनका पंजीकरण तो कर रहे हैं, लेकिन उनसे जो है पर रजिस्ट्रेशन बीस रुपये या दस रुपये चार्ज भी कर रहे हैं और उनसे वो ले रहे हैं। तो ऐसा करना आपके लिए बहुत बड़ा अपराध हो जाएगा। तो अगर आप ऐसा करते आ रहे थे अभी तक तो आप करना छोड़ दीजिए, नहीं तो अगर ऐसा करता आप पाए जाते हैं तो उसके खिलाफ विधिक कार्रवाई की जाएगी। अगर उनमें से कोई भी समझदार व्यक्ति ने आपके खिलाफ शिकायत दर्ज कर दी तो आपके साथ विधिक कार्रवाई की जाएगी। इससे अच्छा यही होगा कि आपको जितने पैसे मिल रहे हैं उसी में खुश रहिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है पंजीकरण कीजिए श्रम कार्डों का, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जो CSC की तरफ से प्राप्त होगा। पर कार्ड आपको CSC की तरफ से सोलह रुपये प्राप्त होंगे, जो कि सही है। अगर आप एक दिन में आप सौ या दो सौ कार्ड बना देते हैं तो भी आपकी जो है एक दिन की कमाई, अच्छी खासी कमाई आपकी बन जाती है। तो इस तरह से आप, ज़रूरी नहीं कि अगर आपकी CSC आईडी इस गांव की है तो आप दूसरे गांव में रजिस्ट्रेशन नहीं करते, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपनी CSC आईडी से पूरे गांव का, पड़ोसी के गांव का और भी दो तीन अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के गांव का भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अपनी CSC आईडी से, पूर्णतया निःशुल्क है। तो आप फटाफट ये सब काम कर लीजिए। और ध्यान ये रखना है कि किसी भी मजदूर से ई sharmcard बनाते समय आपको एक भी पैसे नहीं लेना है, यही आपके लिए अच्छा रहेगा। सो ये जो है नोटिस आई थी CSC VLE भाइयों के लिए CSC उत्तर प्रदेश की तरफ से, तो आप सभी को ध्यान देना है। और आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे से समझ गए होंगे। और वीडियो अगर पसंद आ गई हो तो वीडियो को यार एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू सो मच।